हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर diamond knurling किस तरह से AutoCAD 3D में बना सकते हैं इसकी पूरी प्रोसेस देखने वाले हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा कि हम अगर किसी भी सरफेस पे diamond knurling अप्लाई करते हैं तो उसकी जो ग्रिपिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। हम इजीली उस पोर्शन को या फिर उस सरफेस पर ग्रिप अप्लाई कर सकते हैं। तो ग्रिप के लिए ख़ास तौर पर diamond knurling का यूज़ होता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर एक थ्रेडेड Nut Bolt दिखाया हुआ है जिसमें हमने यहाँ पर diamond knurling किया हुआ है। आप देख सकते हो कि कितने क्लियरली हमने यहाँ पर diamond knurling को अप्लाई किया है। इस diamond knurling को बनाने के लिए आपको कुछ स्टेप्स यहाँ पर फॉलो करने पड़ेंगे। उन सभी स्टेप्स को मैं आज के इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने थ्रेडेड ऑब्जेक्ट में यहाँ पर diamond knurling अप्लाई कर सकते हो। तो diamond knurling की प्रोसीजर अगर आपको सीखनी है तो इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो स्टूडेंट्स, हमारे आज के इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे सभी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर थ्रेडेड Nut Bolt बनाया था, तो उन वीडियोस को देखकर आप यहाँ पर थ्रेडिंग और Nut Bolt कैसे बनाते हैं ये सीख सकते हैं। इस वीडियो में हम ओनली इसका हेड बनाएंगे जो कि होगा यहाँ पर diamond knurling किया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर हमें diamond knurling सीखना है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है कि थ्री डी वर्क स्पेस में आ जाना है। देखिए यहाँ पर थ्री डी मॉडलिंग वर्क स्पेस में आ चुका हूँ मैं। यहाँ पर आपको फ्रंट व्यू सबसे पहले यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जाके फ्रंट व्यू सिलेक्ट कर लीजिए ताकि इसका फ्रंट हम यहाँ पर देख पाएँ। तो यहाँ पर फ्रंट व्यू में आने के बाद हमें अपने Nut Bolt का यहाँ पर हेड बनाना है। तो हेड कैसे बनाएंगे? हेड बनाने के लिए हम यहाँ पर पॉली लाइन का यूज करने वाले हैं। पॉली लाइन का कैसे शॉर्टकट से हम लोग यूज करते हैं, तो पी एल जो है ये पॉली लाइन का शॉर्टकट है। याद रखिए कि इस टू डी स्केच को बनाने से पहले आपके यहाँ पर ग्रिड मोड, यहाँ पर नीचे dynamic input, ortho mode, object snap tracking and object snap, ये बटन्स ऑन होने चाहिए। तो यहाँ पर पॉली लाइन मैं ले लेता हूँ, P L for polyline, enter, और उसके बाद मैं हेड बनाने की शुरुआत क्लिक करके स्टार्ट करता हूँ। तो क्लिक करता हूँ मैं यहाँ पर साइड में और यहाँ पर हम डिस्टेंस डालेंगे। अब यहाँ पर फर्स्ट डायमीटर मैं डालूंगा यहाँ पर 10 एम एम, ओके, 10 एम एम एंटर। अब ऊपर की तरफ मैं यहाँ पर 3 एम एम की एक लाइन बनाऊंगा, 3 एंटर, अगेन इस साइड में 3 एंटर। ऊपर की तरफ मैं यहाँ पर 12 एम एम का इसका हेड बनाऊंगा। दो स्टेप में इसका हेड होगा, आपने देखा होगा Nut Bolt में यहाँ पर स्टेप्ड हेड होता है, तो उस तरह का हम हेड बना रहे हैं। तो ऊपर की तरफ मैं अगेन 12 एंटर कर देता हूँ और यहाँ पर मैं इस डायरेक्शन में आ जाता हूँ। यहाँ पर हमारा ये टोटल होगा Thirteen M M, thirteen enter, और यहाँ पर आप क्लिक करके क्लोज कर सकते हैं एस्केप। अब पॉली लाइन का यूज़ करके हमने बनाया है, तो अगर हम इसे सिलेक्ट करते हैं तो पूरा पॉली लाइन एक साथ सिलेक्ट होगा, मींस ये पूरी तरह से कनेक्टेड है। तो ये वाला हेड बनाने के बाद हमें क्या करना है, इसमें चाम्फर अप्लाई करना है। मैं जूम कर ले लेता हूँ इसे, और इसमें तीन कॉर्नर्स हमें इस साइड के नज़र आ रहे हैं, इन तीनों में हम यहाँ पर चाम्फर अप्लाई करेंगे। तो, तो चाम्फर का यहाँ पर शॉर्टकट है सी एच ए, तो सी एच ए अगर आप प्रेस करते हो तो चाम्फर आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप यहाँ से भी ले सकते हो। देखिए यहाँ पर मॉडिफाई पैनल पे यहाँ पर फिलेट है और फिलेट के अंदर यहाँ पर चाम्फर है, तो क्लिक कीजिए चाम्फर पे। चाम्फर पे क्लिक करने के बाद नीचे आना है आपको यहाँ पर डिस्टेंस पे। डिस्टेंस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर डिस्टेंस डाल सेट कर दीजिए वन एंटर वन एंटर। तो दो बार वन एंटर करना है, मीन्स यहाँ पर चाम्फर का जो डायमेंशन सेट हुआ है वन एम एम का चाम्फर हम अप्लाई कर रहे हैं। तो वन एम एम का चाम्फर मल्टीपल टाइम्स हमें अप्लाई करना है, तो मल्टीपल पे मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ और फिर इन दोनों लाइंस पे क्लिक, then इन दोनों लाइंस पे क्लिक और इन दोनों यहाँ के इन दोनों लाइंस पे क्लिक। तो देखिए यहाँ पर हमने तीन जगह यहाँ पर चाम्फर अप्लाई कर दिया है वन एम एम का डायमेंशन। स्केप करता हूं मैं, यहाँ पर हमारा हेड यहाँ पर रेडी है टू डी स्केच में, ठीक है। तो पॉली लाइन से हमने बनाया है तो हमें हमारी लाइंस कनेक्टेड है और ये कनेक्टेड होना ज़रूरी है। अगर आपने यहाँ पर इस प्रोफाइल को लाइन की मदद से बनाया तो आपको इसे सिलेक्ट करके जे फॉर ज्वाइन करना ज़रूरी होगा। जे फॉर ज्वाइन, ये पूरी तरह से ज्वाइन होना ज़रूरी है, सिंगल क्लिक में सिलेक्ट होना चाहिए। तो ये होने के बाद अब हम यहाँ पर इसे थ्री डी में कन्वर्ट करने वाले हैं। थ्री डी में कन्वर्ट करने के लिए एक बेस्ट कमांड मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ जिसका नाम है रिवॉल्व कमांड। तो थ्री डी में अगर आप यहाँ पर मॉडलिंग में आते हो, एक्सट्रूड में यहाँ पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिए आपको रिवॉल्व कमांड मिल जाएगा। डायरेक्टली आप इसको रिवॉल्व कर सकते हैं थ्री डी में कन्वर्ट करने के लिए। तो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कीजिए, रिवॉल्व पे क्लिक कीजिए और रिवॉल्व के बाद यहाँ पर आपको specify axis start and end point पूछेगा। तो एक्सिस देना है आपको ये पॉइंट फर्स्ट और सेकंड ये पॉइंट। क्लिक करते ही ये देखिए आ रहा है, बस एंटर प्रेस कर देना है यहाँ पर आपको एंटर। ये देखिए हमारा क्रिएट हो चुका है। अब इसे थ्री डी में ऑर्बिट करके देखना है हमें। शिफ्ट प्लस मिडल माउस को मैं प्रेस करूंगा और देख सकते हो हमारा यहाँ पर हेड जो है वो रेडी हो चुका है। तो इस तरह से रिवॉल्व कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पर थ्री डी में भी रिवॉल्व कैसे होता है वो दिखा देता हूँ। मैं मैं शिफ्ट प्लस मिडल माउस यहाँ पर कर देता हूँ। देखिए हमारा टू डी स्केच था, यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर रिवॉल्व पे जाएंगे, रिवॉल्व और एक्सिस देना है आपको first point and second point. ये देखिए इस तरह से ये रिवॉल्व हो रहा है। तो इस तरह से ये रिवॉल्व होगा। ओके, तो ये रिवॉल्व एंटर प्रेस कर देना है, 360 डिग्री हमें रिवॉल्व करना है। ये पूरी तरह से रिवॉल्व हो चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, diamond knurling बनाने की प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे। तो diamond knurling देखिए इसमें मैं कैसे बनाता हूँ। तो diamond knurling के लिए जैसे हमने थ्रेड में यूज़ किया था, हेलिक्स का यूज़ करना है। हेलिक्स का हमने पिछले बार थ्रेड बनाने के लिए यूज़ किया था, तो उसी का हम लोग यहाँ पर knurling बनाने के लिए भी करेंगे। तो ड्रॉ में जाते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको हेलिक्स नज़र आएगा, इस पर क्लिक करना है, क्लिक कीजिए। अब हेलिक्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए आपको ये जो रिवॉल्व हमने किया है इसका मिड पॉइंट देना है। तो मिड पॉइंट देना है यहाँ पर सेंटर पॉइंट। देखिए सेंटर पॉइंट कौन सा देंगे, सेंटर पॉइंट सिंपल सिंपल आपको देखिए यहाँ पर कुछ सेंटर्स नज़र आ रहे होंगे। वैसे तो आप कोई भी दे सकते हो, मगर कोशिश कीजिए कि आप यहाँ पर ये सेकंड नंबर का जो सेंटर है या फिर थर्ड नंबर का बोल सकते हो, ये वाला सेंटर दो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट वाला भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फर्स्ट सेंटर यहाँ पर भी क्लिक कर देता हूँ मैं। और देखिए यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, हमारा जो हेलिक्स है वो सर्कल की तरह नज़र आ रहा है। ये प्रॉब्लम हो रही है हमारे प्लेन की वजह से। ये जो ग्रिड्स हैं वो यहाँ पर वर्टिकल ग्रिड्स हैं। इसको क्या करना होगा, देखिए स्केप करता हूँ, ग्रिड्स को हॉरिजॉन्टल करना होगा, तो U C S double enter करना होगा, ठीक है। U C S double enter, U C S double enter. देखिए ग्रिड की पोजीशन चेंज हो गई। इस पोजीशन में आपको इसका हेलिक्स बनाना है, याद रखिए। अब देखिए किस तरह का ये सर्कल बनेगा। हेलिक्स ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, अगेन हेलिक्स, यहाँ पर सर्कल ले लेता हूँ, कोई भी सर्कल चलेगा नीचे का। तो नीचे का सर्कल पे क्लिक कीजिए। अब देखिए ये सर्कल कुछ इस तरह से नजर आ रहा है। तो ग्राउंड की तरह सर्कल आना चाहिए, वर्टिकल सर्कल नहीं आना चाहिए। तो इस तरह का एक सर्कल होगा। तो यहाँ पर आपको रेडियस पूछेगा, तो रेडियस हमारा 13 डालना है आपको, जो हमारा हेड का रेडियस है 13, एंटर। और सेकंड रेडियस भी आपको 13 ही डालना है, 13 अगेन 13 एंटर। तो दो रेडियस हमने यहाँ पर डाला। देखिए हमारा हेलिक्स आ रहा है। अब ये हाइट वगैरह पूछ रहा है, तो हाइट में क्या करना है, देखिए पहले आपको यहाँ पर जाना है, टर्न्स पे क्लिक करना है, टर्न हाइट पे नहीं, टर्न्स पे क्लिक करना है यहाँ पर आपको। और हमें टर्न्स यहाँ पर जो चाहिए वो यहाँ पर वैल्यू डाल देना है। हमें टर्न्स यहाँ पर ओनली यहाँ पर 0.1 से लेकर 0.15 तक आप डाल सकते हो कोई भी वैल्यू, 0.1 से 0.15, तो 0.1 भी चलेगा, 15 भी चलेगा। तो 15 मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, या फिर 13 भी कर सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंटर करता हूँ मैं यहाँ पर, और देखिए ये क्रिएट हो रहा है। तो क्रिएट हो रहा है तो इसकी हाइट डालनी होगी अब हमें। हाइट आप डायरेक्टली यहाँ पर ऊपर के सेंटर पे क्लिक कर सकते हो, ऊपर का सेंटर पे क्लिक कीजिए यहाँ पर, बस यहाँ तक हमारी हेलिक्स ड्रॉ होनी चाहिए। देखिए तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि हमारा हेलिक्स जो है यहाँ पर ड्रॉ हो गया है। याद रखिए इसकी हाइट ऊपर तक आनी चाहिए। देखिए यहाँ पर ऊपर तक आ रही है इस हेलिक्स की हाइट, तो ये हमारी ऊपर तक आ चुकी है, ठीक है। तो ऊपर के सर्कल पे आपको हाइट दे देना है। अब ये लाइन होने के बाद, ये प्रोफाइल होने के बाद हमें क्या करना है, एक सिंपल सा रेक्टेंगल बनाना है छोटा सा। तो मैं रेक्टेंगल बनाने के लिए मैं टॉप व्यू में चला जाता हूँ, यहाँ से टॉप व्यू।
देखिए इस तरह से आ जाएंगे। ये थोड़ा सा हमारे Nut Bolt से थोड़ा दूर हो गया, तो मैं इसे select M for move, move करके मैं हमारे Nut Bolt के नज़दीक ले आता हूँ। ये हमारा Nut Bolt है। तो यहाँ पर हमें एक रेक्टेंगल बनाना है। इसके लिए शॉर्टकट है R E C for rectangle, R E C enter, space bar भी प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करता हूँ मैं, एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। सिंपली मैं यहाँ पर वन एम एम का यहाँ पर रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकता हूँ, ठीक है। तो पॉइंट फाइव से वन एम एम तक मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा एक रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के लिए या फिर स्क्वायर बनाने के लिए। स्क्वायर बनाना है एक्चुअली हमें, तो मैं यहाँ पर करता हूँ one M M, tab, tab press करेंगे one M M, one by one, तो ये स्क्वायर आ गया हमारा वन बाय वन का। देखिए यहाँ पर अब इस वन बाय वन के स्क्वायर को हमें मूव करके हमारे हेलिक्स के ऊपर रखना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, देखिए इसको सिलेक्ट करता हूँ, एम फॉर मूव करूँगा, एम एंटर, एम एंटर, और सेंटर पॉइंट से मूव करेंगे हम इसे मिड पॉइंट। अब यहाँ पर देखिए शिफ्ट प्लस मिडल माउस करके रोटेट, और इस हेलिक्स के बिल्कुल बॉटम में हमें इसे प्लेस कर देना है। देखिए रेक्टेंगल का सेंटर हमने यहाँ पर बिल्कुल सेंटर पे प्रेस कर, प्लेस कर दिया है। ये आ गया हमारा। अब देखते हैं टॉप व्यू, अगेन हमें टॉप व्यू पे चले जाना है यहाँ से। अब टॉप व्यू में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा इस तरह से रेक्टेंगल प्रेस हो गया है। तो इस स्क्वायर को अब हम रोटेट करेंगे। Select R O for rotate, R O enter, mid point से रोटेट करना है, याद रखिए बेस पॉइंट मिड देना है, मिड पॉइंट, और यहाँ पर 45 डिग्री में रोटेट करना है। तो ऑर्थो फिलहाल के लिए मैं ऑफ करता हूँ, ऑर्थो अंदाजे रोटेट करेंगे हम इस तरह से। एक्चुअली 45 में हमें रोटेट करना है इसे, इस तरह से हम देखिए ये इस तरह से 45 डिग्री में रोटेट करेंगे। तो अंदाजे मैंने ऑर्थो ऑफ कर दिया और इस तरह से क्लिक कर दिया, तो इस तरह से 45 डिग्री में रोटेट हो गया। हमारा काम 2D का हो चुका है, हमारा प्रोफाइल रेडी है, हमारा पाथ रेडी है। अब हम इसे 3D में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको 3D में कैसे कन्वर्ट करना है, यहाँ पर आपको जाना है मॉडलिंग, यहाँ से जाना है स्वीप, तो स्वीप को पर क्लिक कीजिए, प्रोफाइल पर यहाँ पर क्लिक कीजिए, एंटर, इस पाथ पे क्लिक करना है, नेक्स्ट। ये हो गया हमारा काम। ये देख सकते हो आप, एक पाथ हमारा रेडी हो गया है जिसके थ्रू से हम हमारी Diamond Knurling क्रिएट कर सकते हैं। तो एक प्रोफाइल बना, इसी तरह हमें अपोजिट साइड में भी एक प्रोफाइल बनाना है, ठीक है। तो अपोजिट साइड में हमें बनाने की जरूरत नहीं है, बस इसे मिरर कर देना है, अपोजिट साइड में मिरर कर देना है, ओके। तो सिलेक्ट करता हूं। तो मिरर करने के लिए टू डी मिरर का नहीं, थ्री डी मिरर का यूज़ करना है। थ्री डी मिरर का हम यूज़ करेंगे, सिलेक्ट करेंगे इसे। थ्री डी मिरर कहाँ पर मिलेगा आपको, यहाँ पर देखिए आप मॉडिफाई में जाएंगे तो फर्स्ट यहाँ पर थ्री डी मिरर आपको नजर आएगा। देखिए थ्री डी मिरर का यूज़ करेंगे, सिलेक्ट करना है, थ्री डी मिरर पे क्लिक करना है। थ्री डी मिरर पे क्लिक करने के बाद आपको मिड पॉइंट एक्सिस दे देना है, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट, ऑर्थो ऑन रखना ज़रूरी है इसमें बहुत ज़्यादा, ऑर्थो ऑन कर लीजिए। और सेकंड पॉइंट दे दूंगा नीचे का सेंटर, और थर्ड पॉइंट दे देते हैं, समझो, देखिए थर्ड पॉइंट भी यहाँ पर मांग रहा है, तो इस डायरेक्शन में दे दीजिए, क्लिक कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो अब देखिए यहाँ पर देखिए हमारा देते साथ यहाँ पर ये आ गया है, अपोजिट साइड में ये प्रोफाइल आ गया है। फिर से मैं मिरर करके दिखाता हूँ, सिलेक्ट करना है, यहाँ पर जाना है three D mirror, first point यहाँ पर फर्स्ट सेंटर, सेकंड पॉइंट यहाँ पर सेकंड सेंटर नीचे का, और थर्ड पोर्शन नीचे की तरफ इस तरह से ऑर्थो ऑन होना चाहिए, इस तरह से दे देना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो ये आ गया हमारा अपोजिट साइड में प्रोफाइल। अब इस प्रोफाइल को हमें क्या करना है, एरे करना है। एरे करने के लिए इन दोनों को मैं सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर जाएंगे हम लोग पोलर एरे, क्योंकि हमें राउंड पोर्शन में एरे करना है। तो एरे करने से पहले U C S double enter ज़रूर प्रेस कर लीजिए, U C S double enter, ताकि प्लेन जो है इस पोजीशन पे आ जाए आपका, ठीक है। अब मैं दोनों को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से पोलर एरे और मिड पॉइंट दे देंगे यहाँ पर सेंटर, इस सर्कल का सेंटर। अब देखिए यहाँ पर ये एरे हो रहा है। एरे करने के लिए यहाँ पर आइटम्स यहाँ पर डालने होंगे आपको सिक्स, सिक्स की जगह मैं यहाँ पर ट्वेंटी डाल के देखता हूँ, ठीक है। ये गैप्स ज़्यादा लग रहे हैं मुझे, ज़्यादा डालेंगे यहाँ पर ट्वेंटी फाइव डालता हूँ, ये थोड़ा ठीक लग रहा है, मगर थोड़ा सा और मैं इसको बढ़ाने की कोशिश करूँगा। थर्टी ये परफेक्ट होगा। तो थर्टी कर लिया है मैंने टोटल diamond knurling की क्वांटिटी, ठीक है। याद रखिए एसोसिएटिव को ऑफ रखना है आपको, एसोसिएटिव ऑफ रखना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके ये ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया। क्लोज एरे कर देता हूँ, ये हमारा एरे हो चुका है कंप्लीट। देख सकते हो किस तरह का हो सकता है इस पॉइंट पे आपका कंप्यूटर थोड़ा हैंग हो, इसलिए आप पहले ही इसे सेव कर लीजिए, ठीक है। तो सेव करना ज़रूरी है ताकि हैंग ना हो हमारा कंप्यूटर। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पर इसे, इसके मेन जो पार्ट है उसमें से ये जो हमने एरे किया है इसका मटेरियल रिमूव करना है। तो मटेरियल कैसे रिमूव करेंगे, तो सॉलिड सब्सट्रैक्ट एक ऑप्शन है यहाँ पर सॉलिड एडिटिंग में, सॉलिड सब्सट्रैक्ट, ओके। सॉलिड में भी जाइएगा तब भी यहाँ पर आपको मिलेगा सब्सट्रैक्ट ऑप्शन। तो यहाँ से इस ऑप्शन का यूज़ करके हम लोग यहाँ पर एक मटेरियल से दूसरे का मटेरियल रिमूव कर सकते हैं। कैसे करेंगे, सॉलिड सब्सट्रैक्ट ले लेंगे, मेन जो यहाँ पर पार्ट है उसको हेड को सिलेक्ट करेंगे, एंटर, और उसके बाद इन सबको सिलेक्ट करना है, Diamond knurling सबको सिलेक्ट करना है इस तरह से, मगर सिर्फ एक पार्ट को यहाँ पर अनसिलेक्ट कर देना है जो कि हेड है। शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके मेन पार्ट पे आपको क्लिक करना है, ये अनसिलेक्ट हो जाएगा। याद रखिए सेकंड टाइम में हेड को सिलेक्ट नहीं करना है। और अब यहाँ पर एंटर प्रेस करके थोड़ा सा वेट करना है आपको, ओके। तो एंटर प्रेस करता हूं मैं यहाँ पर और वेट करता हूं। ये देखिए ये कंप्लीट हो चुका है। तो थोड़ा सा वेट करना है आपको, वरना आपका क्या हो सकता है, हैंग हो सकता है कंप्यूटर। तो यहाँ पर Diamond knurling पूरी तरह से देखिए यहाँ पर हमारी रेडी हो चुकी है। तो इस तरह से आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, Diamond knurling को बना सकते हो इजीली।
अब हम क्या करेंगे इसमें, मैं फिर से एक बार आपको दिखाऊंगा ये करके, कंट्रोल प्लस जेड। आप चाहो तो वीडियो को रिपीट भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। अगेन मैं यहाँ पर आपको सॉलिड सब्सट्रैक्ट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर ले लेना है सॉलिड सब्सट्रैक्ट, मेन हेड को सिलेक्ट करना है, एंटर, टोटल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके मेन हेड को यहाँ पर अनसिलेक्ट कर लेना है और एंटर प्रेस करके वेट करना है। हो सकता है इस पॉइंट पे आपका कंप्यूटर हैंग हो जाए, करप्ट हो जाए, इसलिए आपको पहले ही सेव कर लेना है। ये देखिए हमारा हेड पूरी तरह से diamond knurling यहाँ पर हो चुका है। अब हमें जस्ट इस diamond knurling को मूव करके हमारे मेन बॉडी के ऊपर यहाँ पर रख देना है। तो देख सकते हो कितने अच्छे से ये diamond knurling हुआ है। एम फॉर मूव, इसका सेंटर जो है बॉटम सेंटर मूव करके ये जो हमारा थ्रेडेड बॉडी है इसके ऊपर हम रख देंगे। ये हो जा हो गया हमारा। ग्रिड्स को ऑफ कर देंगे और पार्ट को आप यूनियन कर सकते हो। यूनियन इस पार्ट को और इस पार्ट को सिलेक्ट एंटर, तो ये हमारा यूनियन हो चुका है। तो यूनियन करने से ये दोनों ज्वाइंट हो जाते हैं। अब मैं यहाँ पर थिकनेस को ऑफ कर लेता हूँ ताकि ये क्लियर नज़र आए। देख सकते हो आप, ये हमारा diamond knurling पार्ट रेडी है। देख सकते हो कितना क्लियरली हमने यहाँ पर diamond knurling बनाया हुआ है। तो सेम स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, एक भी स्टेप अगर आप यहाँ पर गलत करते हो तो आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी इस पार्ट को बनाने में। देख सकते हो threads with diamond knurling head. Actual में diamond knurling वगैरह AutoCAD में प्रोफेशनली यूज़ नहीं होता है। प्रोफेशनली जस्ट हमें diamond knurling का सिंबल दिखाना पड़ता है। थ्री में इसको हमें बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर आप इंडस्ट्री की बात करो तो, बट हम AutoCAD में सीख सकते हैं ताकि हम कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट यहाँ पर बना सकें और इन आइडियाज़ का दूसरी चीज़ों में यूज़ कर सकें। ठीक है, देख सकते हो हमारा पूरी तरह से diamond knurling यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप भी अपने कंप्यूटर में इस diamond knurling को सेम टू सेम बनाने की कोशिश कर सकते हो। पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर थ्रेडेड वगैरह किस तरह से थ्रेडिंग्स वगैरह बनाना है, Nut Bolt किस तरह से बनाना है, उसके मैंने दो वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, आप उन्हें देख सकते हो। उसके बाद आप इस पोर्शन को भी ट्राई कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।